तो नमस्टा दोस्तो स्वागत है आप सभी लोगों का चैनल के एक और नए वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दोस्तो राजिस्तान की पहले वंदि भारत एक्सप्रेस का जैसा कि आप सभी लोगों को मालूम है कि इस साल के आकरी तक राजिस्तान के अंदर दोस्तो इलेक्शन होने वाले हैं तो बस इसी की तैयारी जो है दोस्तो वो अभी से जोरो शोरो से चाल हो गई है और कुछ न्यूज आर्टिकल्स के द्वारा ये इस चीज के बारे में आपर बताया जा रहा है कि अप्रेल महीने तक जो है राजिस्तान की पहली वंदि भारत एक्सप्रेस जो की दिल्ली से लेकर कि जैपूर या फे मैं बात करूँ जैपूर से लेकर कि दिल्ली तक संचा लेकिन फिर भी हम कुछ नगुछ अंदाज से लगा सकते हैं कि आफिर तरीक्य से जो है इस ट्रेंच संचालित होगी इस रूट के उपर तो जैसे ही दोस्तों पिछली जो 10 बंदे बारत एक्सप्रेस यां पर संचालित हो इन सभी बंदे बारत एक्सप्रेस में एक तीस common है कि जो संचालेंस की तिथियां है या फिर मैं बात करूं जो दिन के बात है दोस्तों वो हफ्ते में 7 दिन की बज़ा है हफ्ते में 6 दिन संचालेत होती है और Sunday यानि की रभिवार को जो है एक दिन के लिए maintenance के लिए इसको छोड़ा जाता है लेकिन हम बात करें इस ताइम टेबल होने वाला है इसका जैपूर से यह जो ट्रेन है दुस्तों दिली तक के लिए 4 गंते से लेकरके 5 गंते पाँधे तक का टाइम लेगा या फिर बात करो दोस्तों लबबग साड़ी presses को जबात क करना तो दो दूस्तों130 की रफतार नहीं होने वाली है क्योंकि कि दौरान दूस्तों यह जो ट्रेन है शाम को 36 पर दिल्ली से चलेगी और रात को दस बच के 35 मिनट के आज पास वे जैपुर पहुंच जाएगी इस दौरान दूस्तों यह जो ट्रेन है अलवर और रेवारी दो इस्टेशन ओपर ठहराब लेगी इस तरीके से जो है दूस्त नियरल चलेवह को देखते हुए चलेवर डेर तरीक पहस्ते अंच्रेश को ब्रेक्व को देखते हुए चलेवे आज चाहे बात करें halt को लेकर के तो दोस्तों यहाँ पर जैपूर के बाद में है क्योंकि अब जैपूर में थोड़े टाइम में यहाँ पर working चुरू हो जाएगी क्योंकि इसके जो look है उसको यहाँ पर बदला जाने वाला है तो इसके लिए यहाँ पर जो है इसको change कर दिया जाएगा ह हो सकता है जैपूर junction से ना चल करके यह जो ट्रेनर दोस्तों खाती पूरा railway station से संचालित हो थोड़े टाइम के बाद में वैसे तो जैपूर इसका main station होने वाला है जैपूर से नई दिल्ली तक तो मुश्किल है कि जैपूर से लेकर के दिल्ली सराय रोहिलत तक यह जो ट्र गुर्गाओं के पास में ही जो है दिल्ली का आई जी आई जो है एरपोर्ट स्तित है तो हो सकता है कि गुर्गाओं में इसका हॉल्ट दिया जाए बाकि आप लोग क्या सोचते है इस चीज को लेकर के मुझे comment box में लिख करके जरूर से बताना और इमीद करूँगा कि आप आपको वीडियो प्रसंद आया होगा वीडियो प्रसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर देना मिलेगे भी आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए बंदे मात्राम जैश्री राम